हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का NOWLEDGE...TOP चैनल में। दोस्तों आज हम Indian army, Indian air force, Indian navy, coast guards में जो भी GENERAL KNOWLEDGE के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी जीके के जो भी क्वेश्चन मिक्स क्वेश्चन है दोस्तों ये पूछे जाते हैं, वो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बिना लेट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? यानी दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है। तो आप इसे जरूर याद रखें कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है। और अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखें तो भारत का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का क्षेत्रफल की सॉरी दोस्तों, आ, भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में कौन सा स्थान है? यानी भारत का जो क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में कौन सा स्थान, यानी भारत का क्षेत्रफल विश्व के हिसाब से कितना है? तो लगभग दोस्तों सातवां स्थान है भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में। तो आप इसे भी जरूर याद रखें। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, कौन सा दर्रा श्रीनगर को लेह से जोड़ता है? तो दोस्तों आप याद रखें कि मतलब, अ, जो लेह, लेह को श्रीनगर से दो-, अ, जोड़ने वाला जो दर्रा है उसको जोजिला दर्रा कहते हैं, जोजिला, अ, दर्रा कहते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कांच की चूड़ियों के उद्योग के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? जहां कांच की चूड़ियां बनती हैं वो शहर फिरोजाबाद है। तो आप इसे भी याद रखें, ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कांच की चूड़ियों के उद्योग के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है, तो फिरोजाबाद है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पोंग बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन, पोंग बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो पोंग बांध ब्यास नदी पर बनाया गया है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में नागार्जुन सागर परियोजना है? तो किस राज्य में जो है जो नागार्जुन सागर परियोजना है ये आंध्र प्रदेश में है। आप इसे भी याद रखें। अगला क्वेश्चन, फूलों की घाटी किस राज्य को कहा जाता है? तो फूलों की घाटी उत्तराखंड को कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी आप जरूर याद रखें। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ पर स्थित है? तो भारत का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म गोरखपुर में स्थित है, ये उत्तर प्रदेश में। तो आप याद रखें, भारत का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में, और कहाँ है? गोरखपुर में। अगला क्वेश्चन, हमारी आकाशगंगा की आकृति होती है, तो हमारी आकाशगंगा जो होती है दोस्तों उसकी आकृति स्पाइरल होती है, आप इसे भी याद रखें। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, कालीबंगा कहाँ स्थित है? तो कालीबंगा राजस्थान में स्थित है। आप इसे भी जरूर याद रखें, कालीबंगा, अ, राजस्थान में स्थित है।
अगला क्वेश्चन, सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो सबसे पुराना वेद ऋग्वेद है। दोस्तों आपको पता है चार वेद होते हैं, ऋग्वेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद और सामवेद। तो सबसे प्राचीन पुराना जो वेद है वो ऋग्वेद है। इस क्वेश्चन को भी आप याद रखें। अगला क्वेश्चन, आर्य भारत में सर्वप्रथम कहाँ आए? जब आर्य भारत में आए तो दोस्तों इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि आर्य जो थे वो किस आ, मतलब किस पूजा के खिलाफ थे, कौन सी वो मतलब पूजा के खिलाफ थे? तो आप इसे याद रखें, आर्य मूर्ति पूजा के खिलाफ थे। ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है, आप इसे भी याद रखें। और ये वाला क्वेश्चन है, आर्य भारत में सर्वप्रथम कहाँ आए? तो आर्य भारत में सर्वप्रथम पंजाब में आए। अगला क्वेश्चन, तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। अगर दोस्तों क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दे। मिलते हैं ऐसी ही वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।